हेलो दोस्तों, आपका YOGESH ACADEMY स्वागत है। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं KIT Kolhapur के बारे में, जो कि काफ़ी फेमस कॉलेज है कोल्हापुर का। तो आज की वीडियो में आपको इस कॉलेज से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो गाइस प्लीज वीडियो को पूरा एंड तक देखना। तो हम एक एक करके सारी इन्फॉर्मेशन देख लेंगे इस कॉलेज से रिलेटेड। कॉलेज का लास्ट ईयर का कट ऑफ हम देख लेंगे, कॉलेज का यहाँ पे Placement देख लेंगे, कॉलेज के हॉस्टल के बारे में देख लेंगे और थोड़ा कैंपस के बारे में देख लेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, कॉलेज का एस्टेब्लिशन 1983 में हुआ था। तो लगभग आज से इस कॉलेज को कंप्लीट यहाँ पे 41 ईयर्स हो चुके हैं। इंस्टीट्यूट नेम के बारे में बात करेंगे तो हमारे कॉलेज का जो पूरा नाम है कोल्हापुर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में KIT के नाम से भी जानते हैं। हम कॉलेज के लोकेशन के बारे में देख लेते हैं तो कॉलेज हमारा गोकुल शिरगांव तालुका कारवीर कोल्हापुर four lakh sixteen thousand two hundred thirty four में आ जाता है। हम कॉलेज के स्टेटस के बारे में बात करेंगे तो कॉलेज हमारा प्राइवेट ऑटोनॉमस कॉलेज है। ये कॉलेज हमारा approved by AICTE New Delhi की तरफ से, recognise by government of Maharashtra की तरफ से and affiliated by Shivaji university की तरफ से। तो ये कॉलेज हमारा शिवाजी यूनिवर्सिटी के अंडर आ जाता है और इस कॉलेज को महाराष्ट्र गवर्नमेंट की तरफ से ए ग्रेड मिला हुआ है। अगर आपको इस कॉलेज से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इस कॉलेज के Official Website पर भी जा सकते हो, जो कि यहाँ मेंशन की गई है W W W dot K I T C O E K dot in. तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से चेकआउट कर लेना। कॉलेज से नियरेस्ट एयरपोर्ट हमारा कोल्हापुर है, जो कि 5 किलोमीटर की दूरी पे। कॉलेज से नियरेस्ट रेलवे स्टेशन भी हमारा कोल्हापुर है, जो कि 8 किलोमीटर की दूरी पे। कॉलेज से नियरेस्ट बस स्टैंड भी हमारा कोल्हापुर है, जो कि 8 किलोमीटर की दूरी पे। कॉलेज का D T E code 6267 है, जिसे हम इंस्टीट्यूट या कॉलेज कोड भी कहते हैं। हम कोर्सेज के बारे में बात करेंगे तो कॉलेज हमें बीटेक की डिग्री प्रोवाइड करता है। बीटेक मतलब बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी, क्योंकि हमारा ऑटोनॉमस कॉलेज है। आप यहाँ पे देख सकते हो टोटल हमें यहाँ पे 10 ब्रांचेस देखने मिल जाती हैं और हर एक का यहाँ पे इंटेक कैपेसिटी दिया गया। हमें यहाँ पे बायोटेक्नोलॉजी मिल जाता है, इसमें 30 की इंटेक कैपेसिटी है। सिविल इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 180 की कैपेसिटी है। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 180 की कैपेसिटी है। एक न्यू ब्रांच आई थी इस कॉलेज में, computer science and business system, इसमें 180 की कैपेसिटी है। फिर आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 60 की कैपेसिटी है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन है, यहाँ पे 120 की कैपेसिटी है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, यहाँ पे 180 की कैपेसिटी है। तो यहाँ पे दो और न्यू ब्रांचेस आई थी इस कॉलेज में, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, आपका artificialintelligence and machinelearning और सेकंड आपका डेटा साइंस। तो यहाँ पे इंटेक 120 और 60 का है। सिविल की एक और ब्रांच है यहाँ पे इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग करके, जिसमें 60 की कैपेसिटी है। तो टोटल आप यहाँ पे अगर देखोगे तो बीटेक में आपको 1110 यहाँ पे इंटेक कैपेसिटी देखने मिल जाती है। आप बीटेक के बाद इस कॉलेज में एमटेक भी कर सकते हो। एमटेक मतलब मास्टर ऑफ टेक्नोलॉजी। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो आपको 6 ब्रांचेस देखने मिल जाती हैं, हर एक की कैपेसिटी यहाँ पे 6-6 की है। तो टोटल जो आपकी इंटेक कैपेसिटी है बीटेक की यहाँ पे 36 की है। अब हम कॉलेज का कट ऑफ देख लेते हैं, जो कि लास्ट ईयर का कट ऑफ है यहाँ पे M S C C T and JEE mains का। टोटल हम यहाँ पे 11 कैटेगरी का कट ऑफ देखने वाले हैं, 5 यहाँ पे मेंशन है, बाकी 6 आपकी नेक्स्ट स्लाइड में देखने मिल जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो open, OBC, EWS, TWS, JEE mains, ये 5 कैटेगरी हो गई। उसके बाद आपका एस सी एस टी हो गया, वीजेडीटी हो गया, एन टी वन हो गया, एन टी टू हो गया, एन टी थ्री हो गया। तो इन कैटेगरी का कट ऑफ नेक्स्ट स्लाइड में देख लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे लेफ्ट कॉर्नर में सभी ब्रांच का नाम यहाँ पे दिया गया है। बायोटेक्नोलॉजी हो गया, सिविल इंजीनियरिंग हो गया, बाद में आप देख सकते हो आपका कंप्यूटर साइंस हो गया। तो यहाँ पे कंप्यूटर साइंस है, बिजनेस सिस्टम है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन है, मैकेनिकल है, फिर आपका मशीन लर्निंग हो गया, डेटा साइंस हो गया, फिर आपका इन्वायरमेंटल हो गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हो लेफ्ट कॉर्नर में सभी ब्रांचेस यहाँ पे मेंशन की गई है।
अब हम कॉलेज का कट ऑफ देख लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा ऑटोनॉमस कॉलेज है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे बायो का कट ऑफ यहाँ पे ओपन का सेवेंटी परसेंटाइल गया था, सिविल का यहाँ पे ट्वेंटी एट परसेंटाइल है, सी एस का यहाँ पे नाइन्टी फोर परसेंटाइल है। यहाँ पे आप देख सकते हो कंप्यूटर साइंस और बिजनेस सिस्टम का यहाँ पे एटी एट परसेंटाइल है। इलेक्ट्रिकल का देखोगे तो ओपन का यहाँ पे एटी, एटी परसेंटाइल गया था last year cut off. Electronics and telecommunication का एटी सेवन परसेंटाइल गया था, मैकेनिकल का सिक्सटी सेवन परसेंटाइल गया था। अगर आप यहाँ पे न्यू ब्रांच है जो मशीन लर्निंग वो देखोगे, अभी मशीन लर्निंग का यहाँ पे 93 परसेंटाइल गया था, डेटा साइंस का यहाँ पे 92 परसेंटाइल गया था, बाद में आपका इन्वायरमेंटल का यहाँ पे 8 परसेंटाइल गया था। तो मतलब इस ब्रांच में यहाँ पे ज़्यादा लोग एडमिशन नहीं लेते, ये ब्रांच यहाँ पे हमेशा खाली रहती है, यहाँ पे हर कैटेगरी की सीट यहाँ पे। बाद में आप ओबीसी का भी यहाँ पे कट ऑफ देख सकते हो, सीएस का यहाँ पे 93 परसेंटाइल है, बाद में इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ पे 83 परसेंटाइल और मशीन लर्निंग का 90 परसेंटाइल है और डेटा साइंस का यहाँ पे 91 परसेंटाइल है। सेम बाद में आप ई डब्ल्यू एस का भी यहाँ पे देख सकते हो, टी डब्ल्यू एस का अगर यहाँ पे देखोगे तो बायोटेक्निकल का यहाँ पे आप देख सकते हो 90 परसेंटाइल है, सिविल का 86 है, सी एस का यहाँ पे 97 परसेंटाइल है, बाद में आपका इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन का यहाँ पे 93 परसेंटाइल है और डेटा साइंस का यहाँ पे 97 परसेंटाइल और मशीन लर्निंग यहाँ पे 96 परसेंटाइल है। बाद में अगर आप जेईई मेंस के थ्रू भी इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे कट ऑफ देख सकते हो, सिविल का यहाँ पे 22 परसेंटाइल गया था, कंप्यूटर का यहाँ पे 88 परसेंटाइल गया था। बाद में आप देख सकते हो इलेक्ट्रिकल का यहाँ पे 70 परसेंटाइल गया था, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन का 77 परसेंटाइल गया था, मशीन लर्निंग का यहाँ पे 85 और डेटा साइंस का यहाँ पे 84 है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो अगर आपका जेईई मेंस में 90 परसेंटाइल से भी कम है तो भी आप इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। तो बाद में रिजर्व कैटेगरी है, इनका भी आप यहाँ पे कट ऑफ देख सकते हो अपनी कैटेगरी के हिसाब से, ताकि आपको भी आइडिया आ जाए कि आपके परसेंटाइल के हिसाब से, आपके रैंक के हिसाब से इस कॉलेज में आपको कौन सी ब्रांच यहाँ पे मिल सकती है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो छः कैटेगरी यहाँ पे मेंशन की गई है, एस सी एस टी हो गया, वी जे डी टी हो गया, एन टी वन हो गया, एन टी टू हो गया, एन टी थ्री हो गया। जैसे कि आप साथ में हर एक ब्रांच का यहाँ पे लाइन से कट ऑफ देख सकते हो। तो बायोटेक्निकल का यहाँ पे देखोगे तो 38 परसेंटाइल गया था एस सी कैटेगरी का, सिविल का यहाँ पे 7 परसेंटाइल गया था, सी एस का यहाँ पे 86 परसेंटाइल था। बाद में आप यहाँ पे देख सकते हो कंप्यूटर साइंस और बिजनेस सिस्टम का यहाँ पे 74 परसेंटाइल गया है, इलेक्ट्रिकल का 69 परसेंटाइल है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन का 91 परसेंटाइल है। अगर आप एंड में देखोगे तो सिविल का इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग है उसका यहाँ पे हर एक सीट खाली है, हर एक कैटेगरी का सीट खाली है। वैकेंट मतलब होता है इस कैटेगरी सीट यहाँ पे खाली है, किसी बंदे ने यहाँ पे एडमिशन नहीं लिया है। बाद में एस टी कैटेगरी का भी आप देख सकते हो हर ब्रांच का यहाँ पे सीट खाली है, खाली आपका सी एस और I T, C S का मतलब छोड़ के। बाद में वी जे डी टी का भी आप यहाँ पे कट ऑफ देख लोगे तो उसका भी मतलब जो हमारी सी एस I T से रिलेटेड ब्रांच है उसका काफ़ी ज़्यादा कट ऑफ है। बाद में N T one, N T two और एन टी थ्री का भी आप यहाँ पे कट ऑफ देख सकते हो। अब हम कॉलेज के Fees के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो हमें लास्ट ईयर का यहाँ पे Fees दिया गया है, जिसके थ्रू हम आइडिया लगा सकते हैं कि हमारी Fees क्या रहने वाली है। ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, हज़ार बारह सौ का या फिर सौ दो सौ रुपये का ही खाली यहाँ पे आपको डिफरेंस देखने मिल जाएगा, या फिर कम भी हो सकता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे कॉलेज का जो ट्यूशन Fees है 88,000 दिया गया है, कॉलेज का डेवलपमेंट Fees यहाँ पे 13,000 दिया गया है। तो बाकी जो अदर Fees होती है टोटल अगर आप यहाँ पे मिलाओगे, यूनिवर्सिटी Fees हो गया, फिर मनी डिपॉजिट हो गया, जीएसटी वगैरह, ये सब पूरा अगर मिलाओगे तो आपकी जो टोटल Fees होती है यहाँ पे 1500 के आसपास होती है।
तो अब हम हर एक कैटेगरी के हिसाब से Fees देख लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, अगर आप महाराष्ट्र स्टेट से बिलोंग करते हो तो आपकी जो Fees है यहाँ पे one lakh three thousand five hundred fifteen rupees है। तो अगर आप ओ एम एस कैंडिडेट हो तो आपकी Fees यहाँ पे one lakh three thousand eight hundred fifteen rupees है। अगर आप यहाँ पे इंस्टीट्यूट लेवल से एडमिशन लेते हो तो आपकी Fees यहाँ पे वन लैख फाइव थाउजेंड रहने वाली है। बाकी अगर आप यहाँ पे देखोगे, अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हो तो आपकी Fees यहाँ पे one lakh five thousand fifteen rupees रहने वाली है। अगर आप S B C V J D T इस कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपकी Fees यहाँ पे फोर्टीन थाउजेंड के आसपास रहने वाली है। अगर आप O B C, E W S, S E B C और ई बी सी के लिए अप्लाई करते हो तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपकी जो Fees है यहाँ पे फिफ्टी नाइन थाउजेंड दी गई है। अगर आप टी आर डब्ल्यू के थ्रू इस कॉलेज में एडमिशन लेते हो तो आपकी Fees यहाँ पे फोर्टीन थाउजेंड दी गई है। अगर आप जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हो तो आपकी Fees यहाँ पे twenty five thousand eight hundred rupees दी गई है। तो आप अपनी अपनी कैटेगरी के हिसाब से इस कॉलेज की Fees देख सकते हो। फर्स्ट ईयर बीटेक की सिर्फ Fees है एक साल की। बाद में अगर आप यहाँ पे डिप्लोमा के थ्रू एडमिशन लेते हो डायरेक्ट सेकंड ईयर में तो उसका भी आप यहाँ पे Fees देख सकते हो। ओपन का यहाँ पे नाइन्टी वन थाउजेंड दिया गया है। फिर बाद में देख सकते हो वी जे डी टी और एस बी सी का यहाँ पे थर्टीन थाउजेंड दिया गया है। एस सी एस टी का यहाँ पे one thousand six hundred rupees दिया गया है। O B C, E W S, S C, S E B C और ई बी सी का यहाँ पे फिफ्टी टू थाउजेंड दिया गया है। तो बाकी यहाँ पे आप Fees देखते हो तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपका यहाँ पे दिया गया है। तो कैंपस में हमें गर्ल्स बॉयज़ दोनों हॉस्टल यहाँ पे देखने मिल जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे इमेज देख सकते हो, यहाँ पे बॉयज़ हॉस्टल की इमेज दी गई है। बाकी अगर इंटेक कैपेसिटी के बारे में बात करोगे तो बॉयज़ की जो इंटेक कैपेसिटी यहाँ पे थ्री हंड्रेड की और गर्ल्स की यहाँ पे वन ट्वेंटी की है। अब हम हॉस्टल का चार्जेस भी देख लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, एक, एक आपको बॉयज़ हॉस्टल मिल जाता है, तीन आपको यहाँ पे गर्ल्स हॉस्टल देखने मिल जाता है। अब यहाँ पे चार्जेस के बारे में बात करोगे तो जो बॉयज़ हॉस्टल का चार्जेस है यहाँ पे एटीन थाउजेंड दिया गया और डिपॉजिट आपका थ्री थाउजेंड है। तो मतलब जो टोटल आपकी Fees होती है ट्वेंटी वन थाउजेंड होती है। सेम गर्ल्स का भी आप यहाँ पे देख सकते हो ट्वेंटी वन थाउजेंड दिया गया है। अब हमारा सबसे मेन पार्ट आता है कॉलेज का Placement रिपोर्ट। तो आप यहाँ पे देख सकते हो अकेडमिक ईयर के हिसाब से हमें लास्ट टोटल चार ईयर का यहाँ पे डेटा दिया गया है। हर साल कितनी कंपनी आती है इस कॉलेज में, टोटल टोटल कितना जॉब ऑफर यहाँ पे मिलता है, फिर बाद में कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज क्या गया था, कॉलेज का और एवरेज पैकेज क्या है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दो हज़ार बीस में टोटल फोर्टी सेवन कंपनी आई थी, क्योंकि लॉकडाउन का पीरियड था यहाँ पे। तो टोटल यहाँ पे टू फिफ्टी थ्री ऑफर्स मिले थे। हाईएस्ट पैकेज कॉलेज का सेवन एल पी गया था और एवरेज पैकेज यहाँ पे three point four three L P था। दो हज़ार इक्कीस में अगर आप यहाँ पे देखोगे टोटल नाइन्टी टू कंपनी आई थी, जॉब ऑफर यहाँ पे फोर हंड्रेड थर्टीन यहाँ पे ऑफर मिले थे। हाईएस्ट पैकेज twenty eight point six seven L P गया था और एवरेज पैकेज यहाँ पे आपका three point eight four L P था। दो हज़ार बाईस में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो टोटल सेवेंटी थ्री कंपनी आई है और ऑफर यहाँ पे सिक्स ट्वेंटी सिक्स मिला है। हाईएस्ट पैकेज फोर्टी वन L P है, एवरेज पैकेज आपका फाइव पॉइंट टू एल पी है। सेम उसी का दो हज़ार तेईस का अगर आप यहाँ पे देखोगे टोटल एटी वन कंपनी आई थी, टोटल एट हंड्रेड टू यहाँ पे ऑफर मिले थे और कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज फोर्टी वन एल पी था और जो एवरेज पैकेज यहाँ पे सिक्स एल पी था। जैसे कि आप यहाँ पे देखते हो जो यहाँ पे कॉलेज का हाईएस्ट पैकेज है ये ऑफ कैंपस है, ऑन कैंपस नहीं है। अब हम डिपार्टमेंट वाइज यहाँ पे देख लेते हैं हर साल यहाँ पे कौन सी ब्रांच को कितना ऑफर यहाँ पे प्रोवाइड होता है। जैसे बायोटेक्नोलॉजी का आप यहाँ पे देखोगे दो हज़ार तेईस में ट्वेंटी वन यहाँ पे ऑफर मिले थे, सिविल इंजीनियरिंग में यहाँ पे सेवेंटी टू ऑफर मिले थे, कंप्यूटर साइंस में यहाँ पे टू हंड्रेड सिक्सटी टू ऑफर मिले थे। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में 151 ऑफर मिले थे। इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच यहाँ पे बंद हो गई है। इन्वायरमेंटल में यहाँ पे 26 ऑफर थे। आईटी ब्रांच भी इस कॉलेज में बंद हो गई है। मैकेनिकल में 190 98 ऑफर मिले थे। प्रोडक्शन इंजीनियरिंग भी यहाँ पे बंद हो गया है। फिर बाद में आप देख सकते हो इलेक्ट्रिकल का यहाँ पे 72 ऑफर मिले थे। तो टोटल आप यहाँ पे देख सकते हो आपको 2023 में यहाँ पे टोटल 802 यहाँ पे ऑफर मिले थे। 2022 में 626 ऑफर मिले थे। 2021 में 432 ऑफर मिले थे, जैसे ये ऑलरेडी हमने देख लिया है। अगर आप ओवरऑल देखोगे तो काफ़ी अच्छा कॉलेज है, आप इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। अगर आप कोल्हापुर से बिलोंग करते हो तो आपके लिए एकदम बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। आप इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो, क्योंकि कॉलेज का जो एवरेज पैकेज है काफ़ी अच्छा है, मतलब फाइव से सिक्स एल के आसपास है। और कॉलेज का कैंपस भी काफ़ी बड़ा और इन्वायरमेंट भी काफ़ी अच्छा है। तो आप चाहिए तो इस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। और ऊपर से कॉलेज हमारा ऑटोनॉमस कॉलेज है। अगर आपको अभी भी कुछ भी डाउट रहेगा इस कॉलेज से रिलेटेड तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना। और नेक्स्ट कौन से टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए वो भी प्लीज़ कमेंट करके बता देना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। Thanks for watching.